Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the
बरबटी, काउपी या लोबिया, ये तीनों एक ही नाम है। मैंने एक गट्ठे खरीदी थी और इसमें तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। जो एकदम सॉफ्ट वाली है उसको मैं एज अ सैलेड खाती हूँ, इसलिए मैंने उसको सेपरेट किया है। जो दूसरी कैटेगरी है उसकी मैं सब्जी बना लूंगी, जो खराब तो नहीं है बट एकदम सॉफ्ट भी नहीं है। नाउ ये जो तीसरा बंच मैंने सेपरेट किया है ये बहुत ही कड़ी थी, प्लस कहीं कहीं से गल गई थी, तो इसको मैं फेंकूंगी नहीं। इसका एक बहुत ही अच्छा यूज मैं आगे के वीडियो में शेयर करूंगी। पहली कैटेगरी जो दो थी उनको मैंने फ्रिज में रख दिया है सेपरेट करके, ताकि जब मैं सलाद के लिए काटने जाऊं तो मुझे पता है कि लेफ्ट वाला सलाद वाला है और राइट वाले की मुझे सब्जी बनानी है, तो खाते समय मुझे स्पेशली अलग से छांटना नहीं पड़ेगा। इस तरह से मेरा फूड वेस्टेज कम हो जाता है और काम इजीली हो जाता है। जो वो तीसरा ग्रुप था उसकी बरबटी गली हुई थी। इसको आप एक बार छील के देखिए, अगर वो फ्रेश हैं तो उनको आप सिर्फ सीड निकाल लीजिए, मतलब उनका फॉर्म चेंज कर दीजिए। इन सीड को हम कई तरीके से यूज कर सकते हैं। सिंपली हम तवे पे इनको रोस्ट करके इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च और नमक डाल के, चाट मसाला डाल के टेस्ट एंजॉय कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कि जब आप कोई सब्जी बना रहे हैं उसमें आप इनको यूज कर सकते हैं, स्पेशली जो छोला वगैरह है उनके साथ। वॉश करके उसका वाटर ड्रेन कर लीजिए।
I like to be educated.
कोई भी नई ड्रेस या शर्ट खरीदते समय, स्पेशली जब वो बटन वाले हों, तो जो बटन लगी होती है उसी की एक मैचिंग बटन स्पेयर में हमें ज़रूर मिलती है। अगर कुर्ती की स्लीव अटैच नहीं है तो वो स्लीव और बटन हमें कुर्ती के नीचे इनसाइड स्टिच की हुई मिलती है। इस बटन को आप कट करके ज़रूर निकाल लें, वरना इसके गुमने के या खराब होने के ज्यादा चांस हैं। बटन या तो डायरेक्टली कुर्ती के साथ अटैच होती है, फ्लैप में नहीं, या फिर किसी फ्लैप के साथ ही अटैच होती है और फिर वो कुर्ती में लगी हुई होती है। तो अगर वो फ्लैप के साथ है तो उसको कट करना बहुत आसान है, आप सीजर यूज कर सकते हैं। बट अगर बटन जो है वो कुर्ती के साथ ही स्टिच है तो उसको निकालना डिफिकल्ट है। तो सबसे पहले आप फ्लैप तो कट कर लीजिए, बट इस बटन के लिए आप सीजर यूज ना करें। इसके लिए जो सेविंग रेजर की ब्लेड होती है उससे आप कट कीजिए। बस इस तरह से फोल्ड करके उसके एक सिरे का धागा काटिए, बटन ऑटोमेटिक निकल जाएगी।
इन बटन को आप सेव करके कहाँ रखेंगे? कोई भी एक डब्बी लीजिए। मैंने ये जो फूड कंटेनर होते हैं उसी की डब्बी ली है, उसका जो फ्लैप है वो ट्रांसपेरेंट है तो आसानी से दिख जाती है। सबसे पहले क्योंकि आपने जो ये ब्लेड यूज़ की है उसको संभाल के रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हो सकता है अगर घर में बच्चे हैं या हम खुद ही हाथ वगैरह कट कर लें। अब इस डब्बी को मैं रखती कहाँ हूँ, तो जो मेरा ड्रेसिंग टेबल है इसका ड्रॉर ऑर्गेनाइजेशन मैंने आपके साथ शेयर किया था, इसी में मैं पीछे की तरफ परफ्यूम के पीछे डाल देती हूँ, क्योंकि ये मुझसे ही रिलेटेड है तो नेक्स्ट टाइम जब मुझे ढूंढना होता है तो ये आसानी से मिल जाती है।
I like to be educated.
जब हम किचन में खाना बनाने जाते हैं तो एक बार फ्रिज की तलाशी ज़रूर लेनी पड़ती है कि फ्रिज में रखा क्या-क्या है और मुझे उनमें से क्या बनाना है। इससे छुटकारा पाने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप लिस्ट बना के फ्रिज के साइड में मैग्नेट से स्टिक कर दीजिए। जैसे यहाँ पे मेरे पास कौन-कौन सी सब्जियाँ हैं वो यहाँ टॉप में लिखी हुई हैं। इनमें से जो भी सब्जी मैं कुक करूंगी उसको पेंसिल से क्रॉस कर दूंगी, मतलब वो सब्जी मेरे पास अब ख़त्म हो गई है, अब बची हुई बाकी में से ही मुझे बनाना है। जिस दिन मैं कॉलीफ्लावर बना लूंगी उसको भी कट कर दूंगी, और अगर मुझे किचन में कुछ याद आए कि मुझे कुछ खरीदना है तो मैं इस लिस्ट में नोट डाउन कर लूंगी। इस तरह से मुझे बहुत हेल्प हो जाती है, बहुत सारा टाइम तो बचता ही है, साथ ही साथ हमारा स्ट्रेस भी कम हो जाता है। हम सभी अपने घर को इम्प्रूव करने का और सजाने का हमेशा ही सोचते रहते हैं, तो आज एक मैं नया आइडिया शेयर कर रही हूँ। हमारे घर में अगर इस तरह से बोरी और पॉलीथीन है तो आप उनको इस तरह से रिक्वायर्ड लेंथ का स्टिच कर लीजिए और चारों तरफ पाइपिंग कर दीजिए। इसको यूज कहाँ करना है? इस बोरी को मैं बहुत दिनों से कलेक्ट कर रही हूँ, मतलब मेरे पास गेहूं की जो भी बोरी आती है मैं उनको रखती जाती हूँ। ऐसे कलेक्ट कर करके मेरे पास 4 या 5 हो गई थी। इसको मैं जो हमारा ग्रॉसरी वाला काउंटर होता है वहाँ एज अ लाइनर यूज करती हूँ। आप देख रहे हैं कि इससे कितना अच्छा से नीट लुक आता है। मैंने यहाँ का मेजरमेंट लेके सिला है इसलिए वो परफेक्ट फिट हो रहा है। अब लाइनर की क्या ज़रूरत है, कभी आटा वगैरह गिर गया तो आसानी से इसको आप पुल आउट करके वापस लगा सकते हैं क्लीन करके। इसी तरह से जहां मैं अपनी डस्टबिन रखती हूँ उसके नीचे भी यही बोरी का लाइनर लगाया हुआ है। बोरी को साफ करना बहुत आसान है, बस पानी से धोना ही है। मैं हमेशा एक स्पेयर में ज़रूर रखती हूँ। ये आइडिया मुझे तब आया जब मैंने अपनी अलमारी के नीचे के लिए एक लाइनर बनाया था, वही आइडिया मैंने यहाँ अप्लाई कर दिया है।
फ्रिज के स्लैब में मैंने लाइनर बिछाने का आइडिया बहुत पहले शेयर किया था कि हम उनको कैसे बना सकते हैं। डोर में भी हमें लाइनर बिछाना चाहिए, बट ये बहुत छोटे होते हैं तो इनके लिए लाइनर सिलना थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। तो मैंने जो इस तरह की डिलीवरी के लिए पॉलीथीन आती है, पूरा ब्लू होती है, एकदम प्लेन, इसी को मैंने रिक्वायर्ड लेंथ में कट कर लिया है और डोर के स्लैब में बिछा दिया है। यहाँ पे टोटल फोर बिग स्लैब हैं और दो छोटे-छोटे हैं, मतलब मुझे टोटल फाइव चाहिए। इसी तरह से मैंने एक और स्पेयर सेट रखा है। ये मैंने पहले कट किया था इसलिए ये थोड़ा प्रिंटेड है। मैंने लेंथ मेजरमेंट कट करके इसलिए रखा है ताकि कभी मुझे लाइनर चेंज करना हुआ तो आसान हो जाए। इसको रोल करके आप कहीं भी रख सकते हैं। जैसे ये मेरे फ्रिज के ऊपर का एरिया है, यहाँ पे एक सौ पीस के लिए कप है, आप इसमें रख सकते हैं या साइड में। अगर नहीं तो ये नैपकिन का जो बॉक्स है मैं इसी के अंदर इसको एक कॉर्नर पे डाल देती हूँ। तो जब भी मुझे चेंज करना होता है तो ये थोड़ा आसान बन जाता है। वीडियो का ये पार्ट उन सभी मम्मियों के लिए है जो अपने बच्चों को कुछ अच्छा सिखाना चाहती हैं बट उनके पास टाइम नहीं होता। जब भी आपको कोई काम करना है, जहाँ भी करना है, घर के जिस हिस्से में भी, किचन में, बेडरूम में, डाइनिंग हॉल में, आप वहीं पे अपना काम लेके बैठ जाइए। अपना काम भी करते जाइए, बच्चों को कुछ बीच-बीच में सिखा दीजिए। अगर वो लर्न कर रहे हैं तो उनसे पूछ लीजिए, अगर रीडिंग करते समय उनका प्रोनाउंसिएशन नहीं आ रहा है तो वो सिखा दीजिए। इस तरह से आपका काम भी होता जाएगा और आप उनको कुछ पढ़ा भी पाएंगे या सिखा देंगे। जैसे मेरा बेटा जब भी लर्निंग करता है तो मैं वहाँ या तो कपड़े फोल्ड करने के लिए बैठ जाती हूँ या मुझे कोई चीज़ नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर करना है तो उसकी जो प्री प्रिपरेशन होती है वो मैं यहीं पे बैठ के कर लेती हूँ। स्टिचिंग करते समय हमें चीज़ों को जोड़ने की ज़रूरत पड़ती है ताकि वो अपनी रिक्वायर्ड लेंथ और विड्थ में आ जाएं। तो जनरली हम दोनों के सीधे हिस्से एक तरफ करके और फिर सिलते हैं। इससे जहाँ पे ज्वाइंट है वहाँ पे चार लेयर बन जाती है। इस तरह से वो बहुत मोटा लगता है और भद्दा भी दिखता है। तो ज्वाइन करने के लिए आप दोनों हिस्सों के सीधे पार्ट को ऊपर रखिए। दो इंच का ओवरलैपिंग देते हुए जो दो इंच की विड्थ है, ब्रॉड है, वहां पे दोनों तरफ स्टिच कर दीजिए। फिनिशिंग बहुत अच्छे से आएगी, आप देख ही रहे हैं, एकदम नीट लगेगा दोनों तरफ से ही, कहीं भी उल्टा कहीं भी सीधा नहीं। तो ये सिलाई की पहली टिप थी। दूसरी, जब हम सिलाई करते हैं तो एक हिस्सा सिलने के बाद हम उसके धागे को कट करते हैं और फिर दूसरा हिस्सा सिलते हैं। तो जनरली आप हैबिट बनाइए कि सिलने के बाद बार-बार धागा काटने की जरूरत ना बने।
एक सिल लिए उसी के पीछे दूसरा लगा दीजिए। अगर आपको फ्लिप करके करना है तो भी। इससे कई बार जब हम धागा कट करते हैं तो सुई से वो निकल जाता है, तो सुई में डालने का टाइम वेस्ट होता हो जाता है, धागा भी वेस्ट होता है और बार बार सीजर उठाने का भी टाइम वेस्ट होता है। तो ये वाली टिप आप फॉलो करके देखिए, आपको बहुत सारा टाइम सेव होगा और बार बार सीजर उठाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। मैं पूरी स्टिचिंग के दौरान हार्डली एक या दो बार ही धागा कट करती हूँ। मेरा काम बहुत ही फास्ट हो जाता है और हाँ, ये प्रैक्टिस से आएगा। जब भी हम कोई पिकल बनाते हैं या ऐसी चीज़ बनाते हैं जो काफ़ी लंबे समय के लिए आपको स्टोर करना है, तो आप जब बॉयल करते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ मॉइस्चर पक्का रह जाता है। हम तेल वगैरह डाल देते हैं, नमक डाल देते हैं, फिर भी उसमें फंगस लगने लग जाता है। क्यों? क्योंकि जब हमने बॉयल किया है तो उसमें थोड़ा सा मॉइस्चर था। अब उस मॉइस्चर को उड़ाने के लिए आपको इसको धूप में रखना चाहिए। अगर आप कैप बंद कर देंगे तो मॉइस्चर वहीं का वहीं रहेगा और खुला रखेंगे तो कचरा गिरने का डर है। तो आप एक इस तरह की नैपकिन लीजिए और उसको बर्नी के ऊपर बांध दीजिए धागे की हेल्प से। इसको आप सुबह जब भी आपके यहाँ धूप आती है तब रखिए और धूप जाने के बाद घर के अंदर रख लीजिए। ये प्रोसेस आप दो से तीन बार कीजिए। यकीन मानिए आपका जो पिकल है वो काफी लंबे समय तक सेफ रहेगा।
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not here.